हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज मैं आप सबके लिए एक्सप्लेन करने जा रही हूँ Flash Season 5 का एपिसोड नंबर 15। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था नोरा के बावन बार टाइम ट्रेवल करने वाली बात सुन बैरी नोरा को वार्न करता है कि आगे से टाइमलाइन में कोई भी गड़बड़ी ना करे, जिसे सुन नोरा टाइमलाइन को लेकर सतर्क हो गई थी। पर ये बहुत के कहने पर कि इसी टाइमलाइन में थोड़ी सी छेड़छाड़ करने पर नोरा फ्यूचर में अपने डैड यानी कि Flash को गायब होने से बचा लेगी, नोरा एबोथॉन की बातों में आ जाती है और उसी के बताए रास्ते पर चलने लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं अपनी आज के एक्सप्लेनेशन एपिसोड नंबर 15 के साथ, जिसके शुरुआत में हमें ग्रूट और शार्कमैन को आमने सामने दिखाया जाता है और इस वक्त Flash और एक्सेस भी यहीं पर गिरे पड़े होते हैं। और ये सीन यहीं कट होकर अब हम व्यूअर्स को इस घटना के बारह घंटा पहले की सीन दिखाई जाती है, जब स्टार लैब में Flash team meta human cure serum को तैयार होने के बाद उसे सबसे पहले किस सस्पेक्ट पे टेस्ट करें, इन्हें यह समझ में ही नहीं आ रहा होता है। अब चूंकि ये क्योर सीरम बनाने से पहले ही सिस्को ने सभी को बोला था कि ये सीरम हम उन्हीं मेटा ह्यूमंस को देंगे जो कि अपनी मर्जी से इसे लेने को तैयार होंगे, हम किसी से ज़बरदस्ती बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब यहाँ काफ़ी डिस्कशन करने के बाद इनको शार्कमैन का ध्यान आता है, जो कि इस वक्त लायला की निगरानी में आर्गस में है, जिसके लिए अब बैरी, नोरा, सिस्को और कैथलीन आर्गस जाकर लायला से शार्कमैन से मिलने की बात करते हैं, जिस पर लायला इन्हें शार्कमैन के पास जाने की परमिशन दे देती है। ये बताते हुए कि डॉक्टर तानिया यानी कि जो शख्स इस वक्त शार्कमैन है वो अर्थ टू का सेल लेमेंडर्स है और अर्थ वन पर सेल लेमेंडर्स कब का मर चुका है, इसलिए अपने मरे पति से के ड्रॉप एंगलर से से तानिया को एक अलग ही अटैचमेंट है। अब चूंकि पहले भी डॉक्टर तानिया शार्क को ऊपर ही रिसर्च किया करती थी, जब से उन्हें पता चला कि से का ड्रॉप एंगलर शार्क बन चुका है, वो यही आर्गस में खासकर इसी शार्क पर रिसर्च में लगी है ताकि वो यहाँ पर इसे कंफर्टेबल महसूस करा सके। अब इतना सुन Flash टीम डॉक्टर तानिया से मिलते हैं और तानिया को क्योर सीरम के बारे में बताते हैं, पर अभी इन्हें ये समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिर ये शार्कमैन से इस बात की परमिशन कैसे ले कि उसे सीरम लेना है भी या नहीं लेना। तभी तानिया इन्हें बताती है कि इसने मैट 2.0 डिवाइस खासकर से से बात करने के लिए ही बनाई है, इसी से तो तानिया इतने वक्त से से यानी कि शार्कमैन से बातें किया कर रही है। अब आगे इस डिवाइस के जरिए तानिया शार्कमैन को पानी से बाहर बुलाती है ताकि वो इस सीरम को लेने के लिए उसे मना सके। अब तानिया के बुलाने पर से बाहर तो आ जाता है, पर तभी अचानक से से को कुछ होने लगता है और वो अपना कंट्रोल खोते हुए अपने सिर पर लगे मैट डिवाइस को निकाल कर फेंक देता है और फिर पानी में कूद कर कहीं भाग जाता है। अब ये देख तानिया दंग रह जाती है और Flash टीम को बताती है से ने ऐसी हरकत पहले कभी नहीं करी थी मैट डिवाइस लगाने के बाद, अब पता नहीं उसे कहाँ ढूंढेंगे हम। जिसके बाद अब Flash टीम स्टार लैब आकर शार्कमैन की लोकेशन ढूंढने में लग जाते हैं, जिसके लिए तानिया भी इनके साथ स्टार लैब आ जाती है इनकी मदद करने के लिए। अब आगे कैथलीन शार्कमैन की लोकेशन पता कर अपनी टीम को बताती है, जिसे पकड़ने के लिए ब्रिज के जरिए सिस्को, Flash और एक्सेस लोकेशन पर पहुंचते हैं, जहां एक्सेस अपने सुपर स्पीड से मैट डिवाइस लेकर शार्कमैन के सिर पर लगा देती है ताकि इसे शांत कर इससे बातें किया जा सके। पर शार्कमैन को वापस से यहाँ कुछ होने लगता है और वो यहाँ पर अपना कंट्रोल खोते हुए सिस्को को उठाकर बस उसे खाने ही वाला होता है।
तब Flash अपने पास कोई और ऑप्शन यहाँ होता ना देख बिना शार्कमैन से पूछे ही क्योर सीरम उसे इंजेक्ट कर देता है, जिसके लगते ही शार्कमैन सीधे पानी में गिर जाता है और वो जब पानी से बाहर निकलता है वो एक इंसान रूप में होता है, जिसे लेकर अब Flash स्टार लैब पहुंचता है, जहां पर से की बॉडी को चेकअप करने के बाद कैथलीन सबको बताती है वैसे तो इस क्योर सीरम ने अपना काम प्रॉपर तरीके से किया है, पर चूंकि से की बॉडी आधी इंसानी और आधी शार्क की थी, इसे कुछ देर में एक और डोज देनी पड़ेगी, क्योंकि डार्क मैटर का थोड़ा असर से के पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि जो कि दिमाग का एक हिस्सा होता है उसमें अभी भी मौजूद है। वहीं अब हम से को देखते हैं जो कि अपने इस इंसानी शरीर को देख काफ़ी खुश होता है और साथ ही तानिया भी सुकून से से को देख रही होती है। अब यहाँ बातों ही बातों में से सबको बताता है कि वैसे तो मुझे हर वो चीज़ याद है जो कि मैंने करी है, या फिर जब से तानिया आर्गस आकर मेरी देखभाल किया कर रही है, पर सुबह अचानक से जो कुछ भी हुआ मुझे वो बिल्कुल भी याद नहीं है। मुझे आखिरी बात याद है जब तानिया मुझे तुम लोगों से मिलाने के लिए पानी से बाहर बुलाई थी और फिर मेरी आँख खुली तो मैं यहाँ स्टार लैब में खुद को पा रहा हूँ। अब ये सुन Flash टीम को ऐसा लगता है कि ये शायद सीरम का असर हो सकता है, से को चीज़ें याद नहीं है। और यही बातें करते हुए अब बैरी, सिस्को और कैथलीन अब यहाँ से निकलकर दूसरे हॉल में जाते हैं, जहाँ बैरी को अकेले में लाकर सिस्को इसे डांटना शुरू कर देता है कि हमारे बीच तो ये डील हुई थी ना कि बिना पूछे क्योर सीरम किसी को नहीं देनी है, अगर सीरम में कुछ गड़बड़ी होती तो, अगर से को कुछ हो जाता तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेता। और फिर सिस्को गुस्साते हुए यहाँ से चला जाता है, जिसके कुछ देर बाद अब हम सिस्को और कैथलीन को देखते हैं जो कि मैड डिवाइस जो कि तानिया ने बनाई थी उसे और अपडेट कर रहे होते हैं। तभी बैरी यहाँ आकर सिस्को से माफ़ी मांगता है अपनी गलती के लिए। तभी हम सिस्को और कैथलीन को देखते हैं जो कि अचानक से वियर्ड बिहेव करने लगते हैं, जिसके बाद कैथलीन चुपचाप मैड डिवाइस लेकर यहाँ से जाने लगती है और सिस्को बैरी पर अटैक करने लगता है। अब ये देख बैरी को कुछ गड़बड़ होने का एहसास होता है। तब सबसे पहले तो बैरी सिस्को को पकड़कर पाइपलाइन में डाल देता है और फिर कैथलीन के पीछे जाता है। तब बैरी देखता है सामने खिड़की पर ग्रूट खड़ा है, जिसे कैथलीन मैड डिवाइस दे देती है, जिसे लेकर अब ग्रूट यहाँ से भाग निकलता है, जिसे देखकर अब ये बैरी को समझ में आ जाता है कि ये सारा काम ग्रूट का है। अब चूंकि फ्रेंड्स अगर आप Flash Season 1 से फॉलो कर रहे हो तो आपको इतना तो पता होगा ही कि ग्रूट के पास टेलीपैथी वाली पावर थी, जिससे कि वो किसी को भी अपने कंट्रोल में ले सकता है। अब ग्रूट के यहाँ से जाते ही हम सिस्को और कैथलीन को देखते हैं जो कि वापस से नॉर्मल हो जाते हैं। तब बैरी फौरन ही ग्रूट वाली बात कॉल कर लायला को बताता है, जिसे सुन फौरन ही लायला स्टार लैब पहुंचती है, जिस पर अब बैरी झल्लाते हुए बोलता है ऐसे तो तुम लोग बोलते हो कि आर्गस की सिक्योरिटी सबसे टाइट होती है, तो ये क्या ग्रूट आखिर वहां से भागा कैसे? जवाब में लायला Flash टीम को ट्वेंटी सेकेंड मई ऑफ 2018 वाली एक सीसीटीवी footage दिखाती है, जिस दिन डिवो की इनलाइटमेंट डिवाइस डिस्ट्रॉय हुई थी।
उसी रात इसका असर आर्गस की बिल्डिंग में लगे पावर डैम्परिंग शील्ड पर भी हुई थी। मे बी ग्रूट उसी वक्त से वहां से भागने का प्लान बना रहा होगा और गार्ड को अपने कंट्रोल में लिया होगा ताकि इस बात की जानकारी बाहर किसी का ना हो। अब लायला की पूरी बात सुन Flash टीम को ये समझ में आ जाती है कि आखिर शार्कमैन क्यों सुबह आउट ऑफ कंट्रोल था और साथ ही ग्रूट के मैड डिवाइस ले जाने वाली बात से भी ये लोग परेशान हो रहे होते हैं, क्योंकि ऐसे तो ग्रूट एक बारी में एक या दो लोगों को ही अपने कंट्रोल में ला सकता था, पर इस मैड डिवाइस के जरिए ग्रूट पूरी सिटी के इंसानों से बात कर एक ही बारी में पूरे सिटी को लोगों को अपने वश में ले सकता है। तो इधर अब हम डॉक्टर तानिया को देखते हैं जो कि से की इंसानी रूप को देख उसके नज़दीक जाती है और फिर दोनों साथ में यहाँ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। वहीं अब आगे के सीन में हम जोई को देखते हैं जो कि वैली के पास से अब वापस अपने घर लौट आया है अपनी फैमिली के पास। और जब से जोई आया था आयरिस भी यहीं थी और वो अपना काम भी यहीं पे कर रही होती है। तब आयरिस को देखकर जोई को ऐसा लग रहा था जैसे कि आयरिस कुछ परेशान है और आयरिस से पूछता है, मैंने सुना है तुमने अपना काम वापस से शुरू किया है, पर तुम यहाँ काम क्यों कर रही हो, तुम अपने ऑफिस जाकर क्यों नहीं काम कर रही हो? तब आयरिस बात घुमाते हुए बोलती है, हाँ वही तो जा रही थी, मैं तो बस आपसे मिलने आ गई थी और फिर यहीं पर रुक गई, पर अब मैं जा रही हूँ। अब आयरिस का ऐसा रिप्लाई सुन जो ये कंफर्म हो जाता है कि कोई तो बात ज़रूर है, जिसके कुछ देर बाद जोई जीटर कैफ़े जाता है ये सोचकर कि अगर आयरिस परेशान होगी तो वो पक्का ऑफिस जाने के बजाय कैफ़े में ही होगी। अब यहाँ पर आते ही जोई देखता है कि आयरिस सच में यही कैफ़े में ही है। तो अब आयरिस को यहाँ देख जोई इसके नज़दीक आकर बोलता है, मुझे मालूम था कि तुम यहीं होगी और ये भी कि तुम सिकेडा की वजह से परेशान हो ना। सेसिल ने मुझे बताया कैसे सिकेडा को हराने के लिए नोरा ने बावन बार टाइम ट्रेवल किया। अब तुम अकेले कहीं जाने या रहने से डर रही हो ना? जवाब में आयरिस यार रोते हुए बोलती है, हाँ यही बात है, कल को अगर सिकेडा मेरे सामने नोरा या बैरी को कुछ कर देगा तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती हूँ, मेरे पास तो कोई पावर्स भी नहीं है। डैड, मैं अपनी फैमिली को खोना नहीं चाहती। अब ये सुन जोई आयरिस को अपने साथ जिम लाता है और उसके सामने पंचिंग बैग लाकर उसे मारने बोलता है और साथ ही जोई यहाँ बोलता है, माना कि तुम्हारे पास पावर्स नहीं है, मेरे पास भी कोई पावर नहीं है, पर हम फिर भी अपनी फैमिली को बचा सकते हैं। मैं वैली के पास खासकर तिब्बत में फाइट सीखने गया था और वही प्रैक्टिस आज से अब तुम्हारी भी शुरू होगी। फिर देखते हैं सिकेडा क्या, कोई भी दुश्मन हमारी फैमिली को छू भी नहीं सकता और तुम भी अकेले कहीं भी आ और जा सकती हो, तुम्हें भी डरने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इधर अब हम वापस स्टार लैब में देखते हैं जहाँ से इसको ग्रूट की लोकेशन चेक कर अपनी टीम को बताता है ग्रूट इस वक्त सिटी के एक ऊंची बिल्डिंग पर चढ़ रहा है, मे बी वो मैड डिवाइस से सबको कंट्रोल करने वाला है। अब ये सुनते ही Flash और एक्सेस अपने सिर पर डिवाइस लगाकर जिससे कि ग्रूट इनकी माइंड को कंट्रोल ना कर सके, बाहर सिटी में जाकर ये दोनों ही ग्रूट को रोकने की कोशिश करते हैं। पर चूंकि ग्रूट एक तो आकार और वजन दोनों से इन दोनों से ज़्यादा था, वो एक ही घूसा में इन दोनों को पस्त कर देता है।
अब ये सुने स्टार लैब में से Flash टीम को बोलता है, चूंकि मेरे अंदर तो डार्क मैटर अभी भी मौजूद है ना, मुझे वापस से शार्क बना दो, मैं ग्रूट का सामना कर सकता हूँ। जवाब में कैथलीन और सिस्को दोनों ही से को समझाते हैं कि अगर इस बार वो शार्क बना तो अगली बार क्योर सीरम इसकी बॉडी से डार्क मैटर को ख़त्म नहीं कर पाएगा, यानी कि इसके बाद से दोबारा से साधारण इंसान कभी नहीं बन पाएगा। जिस पर से बोलता है अभी इसकी ज़िंदगी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है Flash और बाकी सबकी जान बचाना ग्रूट से। अब ये सुनते ही सिस्को से को वापस शार्क मैन बना देता है और ब्रिज ओपन कर ग्रूट के सामने भेज देता है। और ये वही सीन होती है फ्रेंड जिसे कि हमने एपिसोड के शुरुआत में देखी थी, जहां पर अब ग्रूट वर्सेस शार्क मैन की एक जोरदार सी फाइट शुरू हो जाती है। तब सबसे पहले तो शार्क मैन ग्रूट को पटक पटक कर पीटता है, पर ग्रूट भी कम थोड़े ना था। वो अपने गोरिल्ला वाली बुद्धि लगाते हुए पहले तो शार्क मैन को धक्का देकर गिरा देता है और उसे बेहोश कर उसके दोनों पाँव को बांधकर उल्टा जेसीबी में लटका देता है और फिर ग्रूट मैट डिवाइस से लोगों पर अपना वश पाना शुरू कर देता है। अब ये देख Flash और एक्सिस किसी तरीके से खड़े होते हैं। तब तानिया अब इन्हें बताती है कि शार्क को इलेक्ट्रिक झटका देने से वो ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। अब ये सुनते ही Flash और एक्सिस दोनों ही साथ में भागकर इलेक्ट्रिक वोल्ट पैदा कर शार्क मैन को दे मारते हैं, जिससे कि अब शार्क मैन जाग उठता है और अपनी बंधी पैरों को भी खोलकर अब अपनी पूरी ताकत से जाकर ग्रूट को एक जोर का घुसा दे देता है और उसकी सिर से मैट डिवाइस निकालकर खुद पहन लेता है। तब हम ग्रूट को देखते हैं जिसकी हालत बहुत ही बुरी होती है और वो उठ भी नहीं पा रहा होता है, जिसके बाद अब Flash ग्रूट को वापस से आर्गस में छोड़कर स्टार लैब लौट आता है। जिसके बाद फिर से यानी कि शार्क मैन को भी आर्गस में तानिया लेकर चली जाती है और पहले की तरह ही दोनों मैट डिवाइस के जरिए आपस में बातें करने लगते हैं। तो ही अब एपिसोड के आखिर में हम Barry को देखते हैं जो कि सिस्को से बोलता है क्यों ना इस मेटा ह्यूमन क्योर वाली सीरम को हम सिकेडा को ज़बरदस्ती नहीं बल्कि उससे पूछकर उसकी सहमति से दे। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो ना तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही आप हमारे चैनल Desibook को ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो डालूँ ना आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और मुझे आपका सपोर्ट। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.